हेई गाइज वेलकम ने माँ चैनल और मैं हूँ राबिया आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक हैर स्ट्रेटनिंग फॉमिला हेर स्ट्रेटनिंग मास्क या करीम बनाने के लिए आपको चाहिए एक कीला नारियल इसको छिल कर इसकी उपर की covering निकाल कर अंदर का नारियल निकाल लीजिए अब इस नारियल को आप छोड़े छोड़े pieces में काट लीजिए एक mixer grinder लीजिए और इस कटे हुए नारियल को इसमें डाल दीजिए इसमें एक कप पानी दाले और इसको बिल्कुल बारिक पीस लीजिए इसको पीसने के बाद एक strainer से इसको छान लीजिए ये जो चीज आपको मिलती है ये है coconut milk अब ये जो बचावा coconut meat है इसको आप फिर से grinder में डाल दीजिए एक छोटा कप इसमें फिर से पानी दाले और इसको फिर से बारिक पीस लीजिए अब फिर से strainer से इसको छान लीजिए ऐसे maximum दो से तीन ही बार आप इसका milk एक्स्ट्रैक कर सकते है ये जो मिल गए ये है आपका coconut milk आप बाजार से ready made coconut milk भी खरीच सकते हो लेकिन घर का जो होता है वो बिल्कुल pure होता है अब इसके बाद में आपको चाहिए बनाना यानि की केला एक या फिर दो आपके hair length के हिसाब से आप इसमें केला लीजिए और एक blender में इसको छोड़े-छोड़े pieces करके डाल दीजिए आप अगर इसको थोड़ा सा थिक बनाना चाहते हो तो आप दो के जगे पे तीन बनाना भी इसमें आड़ कर सकते हैं दो नीमू के अरस को निचोड़ कर इसमें डाल दीजिए फिर जो हमने coconut milk निकाला था उसकी half quantity यानि की एक cup जितना coconut milk आप इसमें add कर दीजिए बनाना से आपके बालों में shine आती है और इससे आपके बाल सिल्की बनते हैं और इससे भी आपके बाल smooth और straight होते हैं अब इसको बिल्कुल बारी एक piece लीजिए बनाना बिल्कुल अच्छे से इसमें blend हो जाना चाहिए और ये हो गई ready आपकी hair straightening और smoothening cream coconut milk में vitamins and minerals है जो आपके hair shaft में penetrate होते हैं इससे आपके बालों का damage repair होता है बालों से dryness, frizziness reduce होती है और इससे आपके बाल स्मूद बनते हैं इसके regular use से आपके बालों में straightening effect आता है बनाना को हमने use किया है आपके बालों में shine add करने के लिए और इससे आपके बाल silky होते है और इससे भी आपके बाल straight बनते हैं बालों के चोटे-चोटे section करके इसको apply करें apply करने के बाद इसको एक घंटे के लिए अपने बालों में रखें उसके बाद इसको rinse कर ले इसके लिए इसके लिए आपको shampoo और conditioner यूज करने की ज़रूरत नहीं है आप चाहो तो use कर सकते हो softness, silkiness और shine यह आपके बालों में आपको तुरंथ तिखेगी लेकिन hair smoothening और hair straightening के result के लिए आपको इसको हफते में 2-3 बार regularly use करना है कुछ भी एक तक इससे आपके बालों का जो भी curliness है waviness है वो reduce हो जाएग और आपके बाल आपको naturally smooth और straight दिखेंगे तो यह ता मेरा अगले वीडियो में तब तक के लिए टेक केर और बापाई